बाजार में मिलने वाले खुबसूरत रंग विरंगे soft toys की और बच्चे और बड़े आकरशित हुई बिना नहीं रह पाते। इन खिलोनों की सुन्दरता और मासूमियत अपनी अलग ही छाप छोड़ती है। आपको बता दें कि आप भी बहुत असानी से soft toy बना कर अपना business शुरू कर सकते हैं। आज के टाइम में ना केबल ये खिलोने खेलने के काम आते हैं बलकि घरों की साजावर के काम भी आते हैं। ऐसे में आप में भी कुछ creativity है और आप business शुरू करना चाहते हैं तो आज हम आपको इस वीडियो में soft toy making business से चुड़ी चानकारी देंगे। कितनी जगा की जरूरत होगी? Software बनाने के लिए आपको बहुत बड़ी जगा की जरूरत नहीं है बलकि इसके लिए आपके घर पर एक छोटा सा कमरा काफी है। अगर आप इस business को बड़े स्तर पर जादा निवेश के साथ करना चाहते हैं तो आप एक दुकान किराय पर लेकर शुरू कर सकते हैं। निवेश कितना होगा? इस काम में लागत की कोई सीमा नहीं है फिर भी आप इस business में लगब 5-15,000 रुपे लगा कर छोटे स्तर पर शुरू कर सकते हैं। चीजे बनी-बनाई मारकेट में मिल जाती हैं। सिलाई मशीन, सुई धागे आ दिये। वैसे ये काम अकेले भी किया जा सकता है लेकिन अगर आपको soft toy के pattern cut करने में दिक्कत आती है या फिर soft toy को सिलने में दिक्कते आती हैं तो आप एक ऐसे अनुभवी व्यक्ती को अपने साथ चोड़ सकते हैं जिसने पहले ये काम किया हूँ। इसके साथ ही आप काम बढ़ाना चाहते हैं और आपके पास काम अधिका गया है तो आप अपनी जरूरत के हिसाब से और लोगों को भी चोड़ सकते हैं। किन-किन लाइसेंस की जरूरत Soft toys business को शुरू करने के लिए जादा legal formalities की जरूरत नहीं पड़ती। आपको अपने local municipality office से trade license लीना होगा। इसके लावा MSME उद्ध्योग आधार से registration भी कराना पड़ेगा। Profit कितना होगा। Soft toy making में कमाई का भी अच्छा अफसर है। इस business में लगबग 12-15% profit होता है। Basic training अगर आप इस काम में लागत के हिसाब से इस छोटे scale पर शुरू करते हैं या बड़े स्तर पर तो दो महीने से लेकर 6 महीने की training ली चा सकती है। जिससे आप different style के soft toy बनाना सीख सकते हैं। आप soft toy making का पूरा course कर सकते हैं। Marketing कैसे करें। अपने soft toy making काम के प्रचार का सबसे अच्छा तरीका है mouth publicity यानि शिरुवात में अपने दोस्तों, रिष्टेदारों या पड़ोसियों के बच्चों के लिए सस्ते soft toy दे कर अपना प्रचार करें। इसके अलावा pamphlet और hoarding के जरीए भी अपने काम का प्रचार किया जा सकता है। आप अपने area की सारी soft toy shops पर जाकर सीथी तोर पर मिल सकते हैं और उन्हें अपने काम के बारे में बता सकते हैं। ये थी soft toys making business की पूरी चानकारी। तो आज ही शिरू करें अपना खुद का business और कम investment में अच्छा मुनाफ़ा कमाएं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो like और share जरूर करें। ऐसे और business ideas के लिए comment करें और हमें लिखें। आपके business का सच्चा साथी